अब आज इस वीडियो में देखते हैं, excise 4.2 में जो मैंने homework question दिया था, question first का 5th part वह देखते है, question first में हमारा क्या था, find root by factorization method, factorization method से करना था, उसका 5th part आगी है, 100x square minus 20x plus 1, बस भी है, मैंने इस excise में यह homework question दिया था, तो यह homework question दिया था, तो यह homework question अब करा रहा हूं, तो इसको 100x1 करेंगे, तो आगे हमारा 100, तो अब 100 के factor कर दो, इसको इसके साथ multiply करते हैं, इसको इसके साथ multiply किया, 100 ही आया, तो इसके factor कर दो, 2, 50, 2, 25, 5, 5, 5, 1, तो यह 4 factor बने, अब मुझे इन 4 का use करके, 2, 2, 5, 5 का use करके मैं को minus 20x मनाना है, मैंने सोचा कैसे बनाऊ हूं मैं, मैंने सोचा 5 into 2, 10 होता है, फिर मैंने सोचा 5 into 2, 10 होता है, मैंने का हाँ मेरा बन जागा, minus 10, minus 10 कर दो, यह हुआ, minus 10x, minus 10x, बागी सारा ऐसे का ऐसी नीचे उतार दो, 100x square, यह नीचे plus 1, is equals to 0, देन अब इन दोनों में से जो common में रहा हो ले लो, क्या है, इन दोनों में क्या common है, 10 common है, तो 10 common लिया, इधर क्या बचाएगा, 10x, 10 और x भी तो common है, तो इधर क्या बचाएगा, 10x बचाएगा, minus, इधर बचाएगा, 1, अब इधर क्या बचाएगा, इधर क्या common लिया, minus नीचे का ऐसे का ऐसी उतार दिया है, इन दोनों में क्या common मिल रहा, कुछ भी common नहीं मिल रहा, तो कुछ भी common नहीं होता तो समल लो, 1 common होता है, 1 ऐसे कैसी लिखा, तो minus 1, यह इधर आगा, तो इधर क्या बचाएगा, 10x minus 1, is equals to 0, then, अब 10x minus 1, 10x minus 1, एक साथ लिख दो, और यह 10x minus 1, इधर लिख दो, 10x minus 1, is equals to 0, then, क्या जाएगा, x, 10x minus 1, is equals to 0, comma, 10x minus 1, is equals to 0, दोनों को, इसको भी 0 के एक वाल रखती है, इसको भी 0 के एक वाल रखती है, तो क्या जाएगा, x is equals to 1 by 2, इधर भी क्या जाएगा, x is equals to 1 by 2, अंसर, okay, 1 by 2 के हो यार, 1 by 10 होगा न, 2 तो है, 2 कहां से आँ गया, यह वाल इधर जाएगा, तो प्लस 1 होजागा, बागे 10 नीचे आँ गया, 1 by 10, 1 by 10, 1 by 10, आंसर, that's it, कोशन कतम,